Welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Uttarakhand gk की रिवीजन क्लास का पार्ट फाइव। इस वीडियो में आपको Uttarakhand gk की सिलेक्टेड क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे। ये क्वेश्चन आपको आठ सौ चौवन post के लिए जो एग्ज़ाम होना है बीडीओ बीपीडीओ समाज कल्याण अधिकारी, उसके लिए ये सीरीज़ काफ़ी महत्वपूर्ण है। गाइज़, जैसा आपको पता है, उसके बाद लेखपाल यानी पटवारी वाला एग्ज़ाम होना है, उसके बाद फॉरेस्ट गार्ड यानी काफ़ी एग्ज़ाम होने हैं। तो ये सीरीज़ ऐसा नहीं है कि वीडियो वाले एग्ज़ाम में आपके लिए काम आएगी, ठीक है। लेखपाल, पटवारी और फॉरेस्ट गार्ड का जो एग्ज़ाम होना है, उसके अलावा जो एग्ज़ाम होना है उनमें भी आपकी सीरीज़ काफ़ी मदद करेगी। गाइज़, अगर आपको वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल Study With Devbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब चैनल को सब्सक्राइब करें तो बराबर बने घंटे के निशान को जरूर क्लिक कर लें ताकि आप किसी भी वीडियो के नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाएँ। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, इतिहासकारों द्वारा पवार वंश की सर्वाधिक प्रमाणित तिथि मानी गई है। तो इतिहासकारों द्वारा देखिए पवार वंश की जो सर्वाधिक प्रमाणित तिथि मानी गई है ये मानी गई है छः सौ अट्ठासी, ठीक है। क्या मानी गई है? छः सौ अट्ठासी। उसके अलावा अगर क्वेश्चन पूछता है कि पवार वंश का संस्थापक कौन है तो आप याद रखेंगे कनकपाल। कौन है? कनक कनकपाल। इसने आठ सौ अट्ठासी में जो है इसकी स्थापना की थी। क्वेश्चन दो तरह से पूछ सकता है कि पवार वंश की स्थापना कब हुई, तो आप लगाए, लगाओगे आठ सौ अट्ठासी। अगर क्वेश्चन पूछ लेता है कि इतिहासकारों द्वारा पवार वंश की सर्वाधिक प्रमाणित तिथि मानी गई है, तब आपको छः सौ अट्ठासी लगाना, ठीक है। दोनों क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से पूछेगा, ठीक है। तो आठ सौ अट्ठासी में कनकपाल ने पवार वंश की स्थापना की थी, कहाँ पर? चांदपुरगढ़ चमोली में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, टिहरी बांध का क्षेत्रफल कितना है? तो टिहरी बांध का जो क्षेत्रफल है ये कितना है? बयालीस वर्ग किलोमीटर। कितना है गाइज? बयालीस वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, उत्तराखंड को किसमें हिमवंत कहा गया है? तो उत्तराखंड को जो हिमवंत कहा गया है ये कहा गया है गाइज बौद्ध साहित्य में। किसमें कहा गया है? बौद्ध साहित्य में कहा गया है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, गंगोत्री व यमुनोत्री मंदिरों के कपाट कब खुलते हैं? तो ये खुलते हैं अक्षय तृतीया को। कब खुलते हैं? अक्षय तृतीया को। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, नाट्य एवं संगीत अकादमी ये कहाँ पर स्थित है? फलसीमा अल्मोड़ा में। तो इसकी स्थापना जो है किस वर्ष हुई थी? तो आप याद रखेंगे अक्टूबर दो हज़ार दो में। कब हुई थी? अक्टूबर दो हज़ार दो में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से चर्म वाद्य यंत्र है। तो चर्म वाद्य यंत्र कौन सा है इनमें से? तो आप याद रखेंगे धतीमा। क्या है? धतीमा। चलिए कमेंट के माध्यम से बताइए जो अलगोजा है, ठीक है, ये किस तरह का वाद्य यंत्र है।
अगला क्वेश्चन हो जाएगा, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य का पुरुष साक्षरता दर में कौन सा स्थान है? तो पुरुष साक्षरता दर में जो स्थान है ये है तेरहवां स्थान। कौन सा स्थान है? तेरहवां स्थान है। अगर आपसे दर पूछता है तो दर आप याद रखेंगे सत्तासी दशमलव चालीस प्रतिशत, ठीक है। अब बात करें औसत साक्षरता दर की, ठीक है, तो राज्य का जो औसत साक्षरता दर है ये है अठहत्तर दशमलव बयासी प्रतिशत, ठीक है। और स्थान कितना है उत्तराखंड में? सत्रहवां, ठीक है। उत्तराखंड का औसत साक्षरता दर में स्थान कितना है? सत्रहवां। और पूछता है महिला साक्षरता दर कितनी है, तो आप याद रखेंगे सत्तर दशमलव जीरो टू प्रतिशत, ठीक है। और महिला साक्षरता दर में कौन सा स्थान है? बीसवां, ठीक है। पुरुष साक्षरता दर में हो गया हमारा तेरहवां, औसत साक्षरता दर में सत्रहवां और महिला साक्षरता दर में हो गया बीसवां। तो अगला क्वेश्चन हो जाएगा गाइस हमारा, राज्य में स्थित पाताल रुद्रेश्वर गुफा की खोज किस वर्ष हुई थी? तो राज्य में जो है स्थित पाताल रुद्रेश्वर गुफा है ये स्थित है वारसी गांव, ठीक है, याद रखेंगे क्योंकि स्थान ना पूछ के मेन जगह का नाम भी पूछ लेता है, तो वारसी गांव चंपावत में, ठीक है। पाताल रुद्रेश्वर गुफा कहाँ पर स्थित है? चंपावत में। तो इसकी जो खोज हुई थी ये हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में। डी ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य की प्रथम ई कैबिनेट बैठक कब आयोजित की गई? तो राज्य की प्रथम ई कैबिनेट बैठक का जो आयोजन किया गया था ये किया गया था 8 जनवरी 2020 को। सी ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चंद वंश के किस राजा को प्रायश्चित राजा कहा जाता है? तो ये कहा जाता है गाइज उधान चंद को। किसको कहा जाता है? उधान चंद को। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में वाणिज्यिक स्तर पर सेब की खेती कब शुरू की गई थी? तो उत्तराखंड में जो है देखिए वाणिज्यिक स्तर पर जो सेब की खेती शुरू की गई थी ये की गई थी 1860 में। कब की गई थी? 1860 में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, नचिकेता ताल किस जिले में स्थित है? Very very most important question है। तो नचिकेता ताल किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है उत्तरकाशी में। कहाँ पर स्थित है? उत्तरकाशी में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, राज्य में कृषि उत्पादन वितरण बोर्ड, ठीक है, बी विपणन है गाइस, ठीक है, विपणन याद रखेंगे, विपणन बोर्ड है ये। तो विपणन बोर्ड का गठन जो है वो कब हुआ था? तो आप याद रखेंगे दिसंबर 2000 में। कब हुआ था? दिसंबर 2000 में। अगला क्वेश्चन है, किस परमार शासक का नाम जहांगीर नामा में भी आया है? तो ये किसका आया है गाइज? तो ये आया है श्याम शाह का, ठीक है, श्याम शाह का नाम किसमें आया है? जहांगीर नामा में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, तंजुन दर्रा किन किन को जोड़ता है? तो तंजुन दर्रा जो जोड़ता है ये जोड़ता है चमोली और तिब्बत को। सी ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। पेटसाल गुफा की खोज कब की गई थी? तो देखिए पेटशाल गुफा की खोज जो की गई थी उन्नीस सौ नवासी में की गई थी, ठीक है, 1989 में, ठीक है। और पेटशाल गुफा कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है अल्मोड़ा में। कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में। और इसकी जो खोज की थी, की थी यशोधर मठपाल जी ने की थी, ठीक है। य, य, किन्होंने की थी? यशोधर मठपाल जी ने जो है पेटशाल गुफा की खोज की थी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, उत्तराखंड का ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2020 में कौन सा स्थान है? तो उत्तराखंड का जो स्थान है ये है ग्यारहवां स्थान। कौन सा स्थान है? ग्यारहवां स्थान है। और 2019 में भी जो है ग्यारहवां स्थान ही रहा था, ये पॉइंट भी आप नोट कर लेंगे। उसके अलावा अगर फर्स्ट राज्य पूछता है कि प्रथम राज्य कौन सा है तो आप याद रखेंगे आंध्र प्रदेश, ठीक है। और दूसरा राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, राज्य में सूर्य प्रयाग कहाँ स्थित है? तो देखिए राज्य में जो सूर्य प्रयाग स्थित है ये स्थित है रुद्रप्रयाग में। कहाँ पर स्थित है? रुद्रप्रयाग में। अगला क्वेश्चन है, किस धाम में शंख ध्वनि नहीं बजाई जाती है? Very very most important question है। तो यह है बद्रीनाथ में, ठीक है। बद्रीनाथ में जो है शंख ध्वनि नहीं बजाई जाती है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, राज्य की किस नदी का प्राचीन नाम शामली है? Very very most important question है। तो यह है शियाल नदी का प्राचीन नाम है, ठीक है, शियाल नदी, शियाल नदी, ठीक है। तो बताइए कमेंट के माध्यम से कि शियाल नदी के तट पर कौन सी गुफा है। तो गाइज़ ये थे आज के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आने वाला एग्जाम में आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.